गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आप सबों का फिर से एक बार हार्दिक अभिनंदन है इस यूट्यूब वीडियो में। जैसा कि हम लोगों ने एक बेहतरीन सीरीज प्रारंभ की है, उस बेहतरीन सीरीज के माध्यम से पॉलिटिकल साइंस से जुड़े हुए जो वेस्टर्न फिलोसफर हैं, चिंतक हैं, उनकी जो विचारधाराएँ हैं, जो स्पेशली एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण है, उन पर कवर किया जाएगा, उन पर फोकस किया जाएगा। और आज का वीडियो जॉन स्टुअर्ट मिल पर है। समझेंगे जॉन स्टुअर्ट मिल के विचारधाराओं को और किस प्रकार से दार्शनिक चिंतक के रूप में इनकी भूमिका हमारे सामने आती है। तो before starting this video I must say, if you love this video please share and subscribe to your friends and fellows. Thank you. Let's start John Stuart Mill. देखिए, जॉन स्टुअर्ट मिल के बारे में सबसे पहली कुछ बातें, छोटी छोटी बातें, you have to be remember about it very good. 1806 से 1873, जी हाँ, इनका जन्म 1806 में हुआ और देहांत 1873 के आसपास। एक अंग्रेज दार्शनिक के रूप में इनकी भूमिका, जो इन्होंने अपने लॉजिक, एथिक्स, पॉलिटिक्स, इकोनॉमिक्स और यहाँ तक कि मेटाफिजिक्स में बहुत महत्वपूर्ण योगदान दिया। लेकिन स्पेशली अगर इनको याद किया जाता है तो वो है उपयोगितावाद। जी हाँ, जो आप बेंथम के सीरीज को समझेंगे बाद में, मैं बेंथम पर भी एक वीडियो बनाऊंगा, जेरेमी बेंथम पर, जिन्होंने उपयोगितावाद के मतलब आधार रखा था। हालांकि उस उपयोगितावाद के आधार में कहीं ना कहीं कुछ दोष थे, उन दोषों को सुधार कर, बेंथम के दोषों को सुधार कर अगर किसी उपयोगितावाद को समझा जाएगा तो वो व्यक्ति है, दार्शनिक है, जी हाँ, स्टुअर्ट मिल। उसके बाद फिर हम लोग स्टुअर्ट मिल के एक और भी सिद्धांत, जी हाँ, स्वतंत्रता पे उनका बहुत ही गजब फोकस है। वो स्वतंत्रता के इतने बड़े हिमायती हैं कि शायद वैसा हिमायती मिलना बहुत ही मुश्किल है। इनके दृष्टिकोण में लिबर्टी जो है that's the part of the everything, मतलब अगर सब कुछ में इन्होंने लिबर्टी को घुसेड़ा है, और लिबर्टी इनके लिए कितना महत्वपूर्ण है कि पूरा का पूरा फोकस जो है इनके सिद्धांत का लिबर्टी पे ही टिका हुआ है। इन्होंने अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के पक्ष में जो तर्क दिया है वो आज भी इतना बेजोड़ है, इतना महत्वपूर्ण है कि शायद इनकी मतलब दूसरा जगह कोई और ले पाए। जॉन स्टुअर्ट मिल के कुछ पुस्तक हैं, उन पुस्तकों को आप याद रखें तो that would be more beneficial for you in some competitive examination, like जैसे कि आप अगर नेट एग्जाम दें फॉर पॉलिटिकल साइंस या फिर कहीं पर आपको कोट करना पड़े जॉन स्टुअर्ट मिल के, तो उनको पुस्तक को लिखना बहुत जरूरी होता है। तो सिस्टम ऑफ लॉजिक सबसे पहला पुस्तक, जिट मीन सिस्टम ऑफ लॉजिक, जिसको हिंदी में तर्कशास्त्र प्रणाली कहते हैं, इनने अठारह में सिस्टम ऑफ लॉजिक लिखा। तो ध्यान रहे, सिस्टम ऑफ लॉजिक किसकी किताब है? System of logic that is written by John Stuart Mill. John Stuart Mill का system of logic, soul system of logic अठारह में लिखा गया। इसके अलावा Principle of political economic, principle of political economic भी उन्होंने लिखा 1848 में। आगे चलकर उन्होंने ऑन लिबर्टी पर बहुत कुछ लिखा, ऑन लिबर्टी अठारह सौ उनसठ में उन्होंने ऑन लिबर्टी लिखा है। और फिर जाके कंसिडरेशन ऑफ रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट, यानी कंसिडरेशन ऑफ रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट, जिसका हिंदी में कहते हैं प्रतिनिधित्व शासन, विचार और विवेचन, अठारह सौ इकसठ में लिखा था इन्होंने। और फिर जाके यूटिलिटेरियनिज्म, जिसको हम लोग हिंदी में कहेंगे तो उपयोगितावाद, जी हाँ, यूटिलिटेरियनिज्म अठारह सौ तिरसठ में यूटिलिटेरियनिज्म उपयोगितावाद पुस्तक लिखा गया। फिर जाके महिलाओं पर, महिलाओं के उन पर क्या विचार थे, उनके लिए उन्होंने एक किताब लिखा है। उस किताब का नाम है सब्जेक्शन ऑफ वुमेन। जी हाँ, सब्जेक्शन ऑफ वुमेन, जिसमें हम लोग कहेंगे स्त्रियों की पराधीनता, अठारह सौ उनहत्तर में इनका योगदान है। ये तो था किताब का नाम। अब हम लोग फोकस करेंगे एक एक पॉइंट पर। जॉन स्टुअर्ट मिल की सबसे पहली और सबसे भयानक और सबसे इम्पोर्टेंट, अगर इम्पोर्टेंट सिद्धांत कहा जाए तो वो है स्वतंत्रता का सिद्धांत। जॉन स्टुअर्ट मिल की स्वतंत्रता का संकल्पना जो है वो आपको फोकस करना है। स्वतंत्रता, तो जॉन स्टुअर्ट मिल की स्वतंत्रता की संकल्पना को समझने के लिए आप इसके किताब को याद रखें। जी हाँ, किताब के बारे में मैंने पहले बताया, फिर भी स्पेशली ऑन फोकस लिबर्टी पे जो फोकस था स्वतंत्रता पर, उस किताब का नाम है ऑन लिबर्टी। ऑन लिबर्टी में उन्होंने क्या बताया, क्या सिखाना चाहते हैं ऑन लिबर्टी में। देखिए, उनकी किताब के बारे में और भी कई विचारक हुए, जैसे कि जी एच सेवाइन, इनका भी नाम याद रख सकते हैं, G S Sevin, G H Sevin. Sevin ने भी यहाँ तक कि इनका समर्थन किया है इस बात को कि जिस प्रकार से इन्होंने स्वतंत्रता का एक तरह से समर्थन किया है वो वास्तव में मिलता ही नहीं है। सेवाइन के अनुसार जो ऑन लिबर्टी का जो निबंध है उसमें मिल ने ऐसे पब्लिक ओपिनियन का निर्माण किया है, ऐसे पब्लिक ओपिनियन पर बल दिया है जो सचमुच एक तो सहनशील है और जो मत मतांतर को महत्व देता है। मतलब डिबेट होना चाहिए, डिस्कशन होना चाहिए और मानवीय ज्ञान को आगे बढ़ाने के लिए हर रास्ते खुले रहना चाहिए, विचारों का स्वागत होना चाहिए। मिल का विश्वास था कि सामाजिक और राजनीतिक प्रगति बहुत हद तक, सामाजिक और राजनीतिक प्रगति बहुत हद तक अगर देखा जाए तो स्वतंत्रता के बिना संभव ही नहीं है। सामाजिक और राजनीतिक प्रगति बहुत हद तक व्यक्ति की ओरिजिनलिटी, मतलब कहा जाए तो मौलिकता और उसका एनर्जी पर टिका हुआ है। और इसी बात का समर्थन करने के लिए उसने व्यक्तिवाद पर भी कहीं ना कहीं फोकस किया है। देखिए, मिल व्यक्ति को ही समस्त ज्ञान का या समस्त सिद्धांत का या समस्त पूरे पूरे दुनिया का कहे तो, और विवेकपूर्ण तत्वों का मूल स्रोत माना है। सभी चीज़ का अगर मूल स्रोत है और विवेकपूर्ण है तो वो है मनुष्य। उन्होंने तर्क दिया कि व्यक्ति की स्वतंत्रता समाज की सुख समृद्धि के लिए अति आवश्यक है। अगर आप व्यक्ति की सुख और समाज की सफलता चाहते हैं, समृद्धि चाहते हैं, तो सबसे पहले आपको व्यक्ति को स्वतंत्रता प्रदान करना पड़ेगा। ये स्वतंत्रता बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है इनके लिए। व्यक्ति के कार्य को उन्होंने दो हिस्सों में बांटा है। जी हाँ, व्यक्ति के कार्यों को उन्होंने दो भागों में बांटा है। व्यक्ति के कार्य को दो भागों में बांटा है स्पेशली, ठीक है। एक ऐसा कार्य जो केवल और केवल उस पर ही प्रभाव डालता है, इसको हम लोग, ठीक है, ये बकवास है, तो जिसको हम लोग आत्मपरक कार्य कहेंगे। क्या काम? आत्मपरक, आत्मपरक कार्य। एक है आत्मपरक कार्य, दूसरा है अन्य परक कार्य, दूसरा है अन्य परक, अन्य परक, अन्य परक। आत्मपरक कार्य का केवल और केवल प्रभाव उसी पर पड़ता है और अन्य परक कार्य का प्रभाव समाज पर ही पड़ता है। उसके अलावा तो उन्होंने कहा कि व्यक्ति के आत्मपरक कार्य पर किसी भी प्रकार का हस्तक्षेप ना हो तो बेहतर है। कोई राज्य हस्तक्षेप ना करे, राज्य का कोई भूमिका ही नहीं होनी चाहिए आत्मपरक कार्यों पर। ताम झाम क्या खाएं, क्या पिएं, क्या सोचें, क्या लिखें, क्या पढ़ें, अगर वो व्यक्ति को सिर्फ प्रभावित कर रहा है वो सोच, तो वो है आत्मपरक कार्य और उसमें हस्तक्षेप नहीं होना चाहिए। रही बात अन्य परक कार्यों की, तो उन्होंने यहाँ तक कह दिया कि अन्य कार्य जो है, जो अन्य परक जो कार्य है, वो केवल और केवल उन्हीं कार्यों पर रोक लगाई जानी चाहिए जो दूसरे की हानि पहुंचाते हो, यह बात प्रमाणित की जा सकती हो। तो हम लोगों ने दो प्रकार के कार्यों की बात की, एक है आत्मपरक कार्य, दूसरा है अन्य परक कार्य। आत्मपरक कार्य केवल उसी व्यक्ति को प्रभावित करता है, जबकि अन्य परक कार्य समाज को भी प्रभावित करता है। और साथ ही साथ उन्होंने इस बात को जोर दिया, जोर दिया कि देखिए, अन्य कार्य पर केवल तब रोक लगाई जानी चाहिए जब वो दूसरे की हानि पहुंचाता हो, और साथ साथ ये बात स्पष्ट भी होना चाहिए, इस बात की प्रमाणिकता होनी चाहिए कि वो हानि पहुंचा रहा है, अदरवाइज राज्य इसका बहाना बनाकर उसकी स्वतंत्रता को छीन ले तो ये शायद अच्छा नहीं होता। आप जानते हैं कि शुरुआत से ही आप अगर बात करें 124 ए की, you know about that, मैं रात देशद्रोह की बात नहीं कर रहा हूँ, राजद्रोह, जी हाँ राजद्रोह, जो कि सिडिशन था। सिडिशन एक प्रकार से कहा जाता था कि ये व्यक्ति, ये देश की संकट है, सुरक्षा है, और आजकल तो ज़रूरत से ज़्यादा हस्तक्षेप हो रहा है राज्य के द्वारा। तो मिल के विचार अगर आज की प्रसा, आज के दृष्टिकोण में देखा जाए तो और प्रासंगिक होता जा रहा है अन्य परक के दृष्टिकोण से। ओके, व्यक्ति को अपने हित सुरक्षित रखने के लिए राज्य उसके जो आत्मपरक कार्य है, यहाँ पर थोड़ा स्पेलिंग मिस्टेक है, don't worry about that, ये आत्मपरक कार्य है। ओके, तो आत्मपरक कार्यों पर कार्यों पर हस्तक्षेप कर सकता है। कब? आत्मपरक कार्य पर तब हस्तक्षेप करेगा जब अगर इस बात की गारंटी हो कि उसे यह पता नहीं है कि व्यक्ति का हित इससे असुरक्षित हो सकता है। जैसे सपोज एक पुल है, उस पुल में टूटा हुआ है लेकिन उसको पता नहीं है, लेकिन वो पुल पार करना चाहता है। पुल पार करने की स्वतंत्रता तो उसको मिलनी चाहिए, लेकिन उस व्यक्ति की सुरक्षा के लिए राज्य उस पर हस्तक्षेप करेगा क्योंकि ये कार्य उससे उसको ज़्यादा बढ़ाता होगा। ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि और आगे इस विचार को अगर ध्यान से देखा जाए तो व्यक्ति के अपने हित को सुरक्षित रखने का जो विचार है, ये मिल के जो तर्क है वो टी एच ग्रीन के विचारों का एक तरह से पूर्वाभास है। मतलब T H Green, T H Green जब हम लोग बाद में पढ़ेंगे टी एच ग्रीन के विचार, तो ये टी एच ग्रीन के विचार ही बाद में इसी तरह के होंगे। चलिए ओके, अब हम लोग आते हैं आगे। लोकतंत्र और अंतरात्मा की शुद्धता दोनों की सफलता किस पर टिकी हुई है? लिबर्टी ऑफ कंसस, इसमें विचार और अनुभूति की स्वतंत्रता का विशेष स्थान दिया गया है। विचार और जो आप कैसा फीलिंग करते हैं, मनुष्यों को सभी विषयों पर, चाहे वो व्यवहारिक जीवन से जुड़ा हो, चिंतन मनन करना हो, वैज्ञानिक हो, नैतिक हो, धर्म से जुड़ा हुआ हो, कोई भी विचार हो, कोई भी भावना हो, उसको रखने की आज़ादी तो दो। विचार की अभिव्यक्ति और प्रकाशन की स्वतंत्रता इससे थोड़ा सा अलग है। यह व्यक्ति के व्यवहार का एक ऐसा हिस्सा है जो दूसरे को भी प्रभावित करता है, जी हाँ, परंतु यह विचार की स्वतंत्रता की तरह भी महत्वपूर्ण है। यदि विचार को अभिव्यक्ति का अवसर नहीं मिलेगा, अगर आपके अंदर जो सोच है अगर उसको बोलने का ही मौका ना मिले, एक्सप्रेस करने का ही मौका ना मिले, तो विचार की स्वतंत्रता निरर्थक हो जाएगी। ऑफ कोर्स लोकतंत्र और स्वतंत्रता, लोकतंत्र और स्वतंत्रता जो कहा जाता है कि परस्पर संबंध है, एक दूसरे से संबंधित है, इस पर विचार देते हुए मिल ने अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर बल दिया और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर बल देते हुए उसने कहा कि लोकतंत्र की स्थापना से व्यक्ति की स्वतंत्रता जो होती है, कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो उससे खतरा पैदा होता है। How can you से कि खतरा पैदा होता है, लोकतंत्र स्थापित हुआ तो व्यक्ति की स्वतंत्रता कैसे खत्म होती है या उस पर नुकसान होता है, इस पर धक्का लगता है। देखिए कारण क्या है? कारण ये है, इसको एक फ्रांसीसी लेखक ने भी इस बात पर बल दिया है कि उसका नाम पहले समझ लीजिए, उसका नाम है अलेक्सी द तकबिल। अलेक्सी तकबिल अलेक्सी तकबिल जो है विचार से सहमत है। उन्होंने कहा है कि जब लोकतंत्र स्थापित होता है ना तो जनसाधारण जो है ना वो बंधे बंधे तरीकों से, बंधे बंधाए तरीकों से आगे बढ़ने लगते हैं। वो मतलब बनी हुई रास्तों पर चलने लगते हैं, नए विचारों को स्वीकार नहीं करते हैं, एक्सपेरिमेंट में कोई दिलचस्पी नहीं दिखाते हैं। तो मिल को डर लग रहा है, मिल को डर है कि अगर लोकतंत्र के अंतर्गत जनसाधारण के हाथों में शक्ति आ गई या आ जाए, जो कि जनरली आती है, तो लोग जो होंगे ना वो लीक से हटकर चलने वालों को आगे बढ़ने नहीं देंगे। जो अलग ढंग से सोचेगा उसको हटा दिया जाएगा, क्योंकि वो वास्तव में अल्पसंख्यक लोग होंगे जो अलग ढंग से सोचेंगे, जो उनकी सोच अलग होगी, समाज से अलग होगा, तो कहीं ना कहीं उनको दबा दिया जाएगा। संपूर्ण समाज को औसत दर्जे के तौर तरीकों पर चलने के लिए बाध्य किया जा सकता है और इस तरीके से कहा जा सकता है कि लोकतंत्र जो है व्यक्ति को एक ही सांचे में ढालने को बल देता होगा और नए नए तरीकों और नए नए विचारों जिसकी प्रमोशन कर रहे हैं मिल, उसको कहीं ना कहीं धक्का पहुंचेगा। मिल ने यह भी कहा कि लोकतंत्र में जिस जनसाधारण अपनी विशाल संख्या के बल पर अपनी प्रामाणिकता का दावा करते हैं, वो नए विचार का दमन कर देते हैं। और नए विचार का दमन जब होगा तो स्वाभाविक है थोड़ा सा ऊपर नीचे होना है, don't worry. तो मोल मिल के बारे में लोग स्वतंत्रता की बात कर रहे थे कि जब ध्यान रहे, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता केवल तभी जरूरी नहीं होती है जब सरकार भ्रष्टाचारी हो, अत्याचारी हो, बल्कि लोकमत पर आधारित यानी लोकतंत्र हो और न्यायप्रिय सरकार भी हो, तब भी अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता उतनी ही जरूरी होती है। मिल का विश्वास है, पूरी तरह से विश्वास है कि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता को उचित ठहराने के लिए मिल ने उपयोगितावादी और नैतिकतावादी दोनों तर्कों का सहारा लिया है। उपयोगितावादी तर्क के अनुसार ज्ञान सामाजिक कल्याण का आधार है और नैतिकतावादी अगर देखा जाए तो वैज्ञानिक या व्यक्तिगत आत्मनिर्णय, इंडिविजुअल सेल्फ डिटर्मिनेशन जो होता है, जो व्यक्ति अपनी खुद की राय अपने अनुसार काम करता है, मनुष्य का तो वो मूल अधिकार है और उसमें उसके नैतिक दायित्व का भावना विकसित होता है। तो अगर व्यक्ति को परस्पर विरोधी विचारों जो उसकी अंतरात्मा के अनुसार चयन करने की स्वतंत्रता अगर नहीं होगी तो नैतिक और विवेकशील प्राणी होने के नाते वो अपनी गरिमा से वंचित हो जाएगा। तो हम कह सकते हैं कि अल्पमत को, ध्यान रहे, अल्पमत को भी, यहाँ तक कि अकेले व्यक्ति को भी, अकेले व्यक्ति को भी हम कह सकते हैं कि अपनी राय, अपनी विचार प्रकट करने का उतना ही अधिकार देना चाहिए, ठीक है, जितना कि एक बहुमत वाले लोगों के पास होता है। किसी भी मत या मतांतर का दबाना, दमन करना कभी अनुचित, कभी सही नहीं है, चाहे वह झूठी हो या सच ही क्यों ना हो, क्योंकि जब तक परस्पर विरोधी विचारों का टकराव नहीं होगा तब तक सच और झूठ की परख हो ही नहीं सकती है। इसलिए सच नहीं, कोई सच नहीं हो जाता क्योंकि उसे बहुत ज़्यादा लोग बोलते हैं या मानते हैं, और इसलिए कोई झूठ झूठ नहीं हो जाता कि उसे बहुत कम लोग मानते हैं। बात तो ये है कि अगर ध्यान से देखा जाए तो मनुष्य जो है और उसकी स्वतंत्रता जो है एक दूसरे से जुड़ी हुई है, और व्यक्ति की स्वतंत्रता के बारे में मिल का इतना व्यापक दृष्टिकोण उपयोगितावाद की जो मूल मान्यता है उसको ख़त्म कर देता है, उसे मेल नहीं खाता है, ऐसा लगता है। इस तरह कह सकते हैं कि व्यक्ति की स्वतंत्रता के बारे में मिल के क्षेत्र जो है वो व्यापक हैं, उपयोगितावादी दृष्टिकोण से थोड़ा सा अधिक है, प्रगतिशील है, ठीक है, और हो सकता है कि उपयोगितावाद से मेल ना खाता हो। अपनी अभिरुचि विकसित करने और अपनी पसंद का काम करने की स्वतंत्रता मनुष्य को होना चाहिए। मनुष्य को स्वयं जैसा अच्छा लगे वैसे जीना चाहिए, चाहे उसके लिए कष्ट ही क्यों ना उठाना पड़े, क्योंकि वो वैसा चाहता है जैसा उसको मन कर रहा है तो उससे उसको लाभ मिलेगा। परंतु जैसा दूसरों को अच्छा लगे वैसा जीकर आप सुख भी पाले तो उससे कुछ होने वाला नहीं है। किसी उद्देश्य की पूर्ति के लिए संगठन बनाने की जो स्वतंत्रता दी गई है मिल के अनुसार, इसमें मनुष्य बंधे बनाए तरीकों से चलता है। जो मनुष्य अगर बंधे बनाए तरीकों से चले, रीति रिवाज का पालन करे, वो अपने जीवन में चैन की स्वतंत्रता तो खो ही देता है। वो अपने जीवन की योजना का चयन दूसरों पर छोड़ देता है।
उसे किसी विशेष क्षमता की ज़रूरत ही नहीं होती, वह बंदर की तरह दूसरों की नकल उतारता है। मनुष्य जैसा जीवन जीने के लिए भिन्न भिन्न लोगों को भिन्न भिन्न ढंग से जीने देना चाहिए। अतः मिल की दृष्टि में विविधता का प्रसार स्वाभाविक स्वतंत्रता का लक्षण है। अगर आप विविधता को प्रसार कर रहे हैं तो यानी कहीं ना कहीं आप फ्रीडम यानी लिबर्टी को प्रमोट करने के हिमायती हैं। हालाँकि अगर आपको देखा जाए तो जैसे जैसे सभ्यता की प्रगति होती है, औद्योगिक सभ्यता की प्रगति से क्या हुआ, ऐसी परिस्थितियाँ क्रिएट हुई जहाँ सब मनुष्यों ने एक जैसी भीड़ के चाल में चलना स्टार्ट कर दिया और भिन्न भिन्न व्यक्तियों के रूप में जीना मुश्किल हो गया। सारे लोग एक जैसे काम करते हैं, एक ही तरह से सोचते हैं, एक ही तरह से जीते हैं, उनमें सोचने की जो शक्ति थी वो कुंठित हो गई। मिल की विचारों में उस संकल्पना का पूर्व संकेत मिलता है जो बीसवीं सदी में आगे चलकर हन्ना आरेंट यानी जनपुन समाज की संज्ञा दी गई। हन्ना आरेंट ने किस प्रकार से जनपुन समाज को मतलब एक तरह से परिभाषित करने की कोशिश की है कि भीड़ के तरह पीछे चलना, एकरूपता को बढ़ावा देना, एक जैसे सोच करना, ये सब हमारे स्वतंत्रता को कहीं ना कहीं चुनौती देता है। औद्योगिक समाज का दबाव सब जगह एकरूपता को बढ़ावा देता है, एकरूपता की मांग करता है। जो व्यक्ति इस एकरूपता को चुनौती देता है, रीति रिवाज के आगे घुटने टेक से इनकार करता है, वह स्वतंत्रता के सिद्धांत का बड़ी सेवा कर रहा है, लेकिन उसको रास्ते से हटा दिया जाता है। मिल ने औद्योगिक समाज के प्रति सर्वथा मानववादी और लोकतांत्रिक मूल्यों को बल दिया है। किसी भी राज्य की मूल्यवत्ता यानी वर्थ अंततः उन व्यक्तियों की उन व्यक्तियों की मूल्यवत्ता से बढ़कर नहीं हो सकता है जिससे उस राज्य का निर्माण हुआ है। और यदि किसी राज्य ने किसी महान उद्देश्य की पूर्ति के लिए भी अगर उसने मनुष्यों को बोना बनाने की कोशिश की, मनुष्यों को सोच को दबाने की कोशिश की, उनके विचारों को तर, तरहीज नहीं दी, जगह नहीं दिया, तो बाद में पता चलेगा कि तुच्छ कोटि के लोगों की सहायता से कोई महान कार्य होने वाला नहीं है। अब हम लोग पढ़ेंगे उपयोगितावाद का संशोधन कैसे किया गया। मिल ने उपयोगितावाद के संशोधन के लिए क्या किया। जैसा कि आप जानते हैं कि बेंथम की उपयोगितावादी जो मान्यता थी वो थोड़ा सा संकीर्ण थी, उनको सुख और सुख की गुणवत्ता में कोई अंतर समझ नहीं आता था। सुख को उन्होंने कहीं ना कहीं मेजरमेंट करने से सोचा था, उसने सुखों में कोई डिफरेंस नहीं बताया था कि सुख के प्रकार अलग-अलग हो सकते हैं, सुख के सोर्स अलग-अलग हो सकते हैं। उनमें जैसा कि आपको पता होगा उपयोगितावाद के अनुसार इसमें कहा जाता है कि अधिकतम लोगों के अधिकतम सुख की व्यवस्था करनी चाहिए, परंतु मिल अपनी एक प्रसिद्ध पुस्तक उपयोगितावाद अठारह में लिखा गया था, उसमें उपयोगितावाद के जो मूल सिद्धांत है उसमें दो महत्वपूर्ण परिवर्तन किया। एक, मिल ने तर्क दिया कि भिन्न भिन्न प्रकार के सुखों में गुणात्मक अंतर होता ही है और किसी सुख की गुणवत्ता उसके परिणाम से कम महत्वपूर्ण नहीं होती है। मनुष्य को केवल भौतिक सुखों के पीछे नहीं दौड़ना है, बल्कि उसके नैतिक, बौद्धिक, कलात्मक अभिरुचियों का भी विकास ज़रूरी है। जो सुख प्राप्त करने के लिए मनुष्य उच्चतर क्षमताओं का प्रयोग किया जाता है, अन्य सुखों की तुलना में बेहतर होता है। तो कहा है कि निम्न कोटि का सुख अत्यधिक संतुष्टिदायक होने पर भी उनको त्याग दीजिए, छोड़ दीजिए। मिल के शब्दों में एक संतुष्ट मूर्ख की तुलना में एक असंतुष्ट सुकरात होना कहीं अच्छा है। तो उपयोगितावाद का सार अगर देखा जाए तो सारा का सारा उन्होंने पूरी तरह उपयोगितावाद के विचार को ही बदल मतलब बदल दिया। मिल ने अपने विचार प्रणाली के अंतर्गत स्वतंत्रता को उपयोगितावाद का सार तत्व बना दिया है। उच्च चरित्र वाले व्यक्ति ही उच्च सुख का या कोटि का अनुभव, सुख की अनुभव कर सकते हैं। नए नए सुखों का पता लगाने, पाने में समर्थन होने, आप इतना बड़ा सुख है जिसके आगे अन्य सब सब सुख सब सुख छोटा लगेगा। और स्वतंत्रता की संकल्पना उपयोगितावाद के मूल सिद्धांत के साथ ठीक ठीक नहीं बैठती है, यह समझ रहे हैं, बट उनके अनुसार जिसने एक बार नील नदी का पानी पी लिया, उसे कोई अन्य पानी का स्रोत अच्छा नहीं लगेगा। ये मिस्र की लोकोक्ति है। और सूरदास ने लिखा है कि जिस भ्रमर ने कमल के रस का स्वाद चख लिया, वह करील के कटीले पेड़ का फल क्यों खाएगा। मतलब स्वतंत्रता का अनुभव एक बार अगर आपने फीलिंग कर लिया तो स्वतंत्रता को आप कितने बड़े सुख से कभी भी रिप्लेस नहीं कर पाइएगा। स्वतंत्रता का सुख जो है वो कुछ और ही है। और फिर लोकतंत्र और प्रतिनिधि शासन के बारे में मिल ने क्या बताया है? आखिर लोकतंत्र को उन्होंने जिस तरह से चुनौती दी, हालाँकि लोकतंत्र को कहीं ना कहीं उनके संकीर्ण दृष्टिकोण तो दिखते हैं, लेकिन लोकतंत्र को उन्होंने मॉडिफाई करने की कोशिश की है। लोकतंत्र में भीड़ चाल चलने की जो आदत होती है उसको बदलने की कोशिश की है, उसके लिए क्या सुधार हो सकता है। तो लोकतंत्र और प्रतिनिधि शासन स्वतंत्रता के प्रति जो गहरे लगाव थे उसके कारण मिल ने लोकतंत्र का समर्थन ज़रूर किया। देखिए, लोकतंत्र होगा तो स्वतंत्रता होने की चांसेस बढ़ती है, परंतु उसने लोकतंत्र को साधारण बहुमत के शासन के रूप में स्वीकार नहीं किया। बट जनरल लोग उसका मतलब बहुमत का शासन हो जाएगा, बहुमत जैसा चाहेगी वैसा होगा। उनकी जगह उन्होंने कहा कि प्रतिनिधि शासन बहुत बेहतर है। प्रतिनिधि शासन का मतलब उन्होंने अपनी एक किताब लिखी है, उसका नाम है कंसिडरेशन ऑन रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट। प्रतिनिधि शासन के सिद्धांत का समर्थन करते हुए मताधिकार के क्रमिक विस्तार की योजना बताई है। उसने तर्क दिया है कि जनसाधारण को पहले केवल स्थानीय मामलों पर वोट देना चाहिए, क्योंकि उनके पास न तो उन उतनी कुशलता है, ना ही अनुभव है, ना ही बुद्धिमत्ता है, लेकिन धीरे धीरे इनका प्रसार हो सकता है। और यहाँ तक कि सबसे महत्वपूर्ण बात, मिल ने स्त्री मताधिकार के आरंभिक समर्थन में शामिल थे। मिल ने किसी भी प्रकार से स्त्री का डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया है। ठीक है, प्रतिनिधि शासन प्रणाली उनके दृष्टिकोण में मतलब अच्छी थी। विधानमंडल में अल्पमत के समुचित प्रतिनिधित्व के लिए मिल ने अनुपातिक प्रतिनिधित्व और बहुल मतदान प्रणाली का भी समर्थन किया है। मिल को विश्वास है कि लोकतंत्र का प्रचलित रूप स्वतंत्रता को बढ़ावा देने के लिए उपयुक्त नहीं है, क्योंकि उसमें औसत दर्जे के लोग संख्यात्मक बहुमत की वैधता स्वीकार लेते हैं। स्वतंत्रता के विचारों, अभिरुचि को बढ़ावा देना बहुत अच्छी बात है। प्रचलित लोकतंत्र में एकरूपता को बढ़ावा दिया जाता है। उत्तम सरकार वो होगी जो अपने नागरिकों के उत्तम गुण को बढ़ावा दे, उत्तम व्यक्तित्व का सृजन करे। मिल के विचार से प्रतिनिधि शासन सर्वोत्तम रूप होगा, जिसमें लोक समिति के साथ साथ गुणवत्ता युक्त नेताओं को भी ध्यान रखना पड़ेगा और इसके अंतर्गत सार्वजनिक मामले के बारे में जनसाधारण की सूझबूझ के साथ साथ विशेषज्ञों की सहायता लेनी बहुत जरूरी है। मिल ने शासकों के चयन का काम अद्वितीय और विवेकपूर्ण और बहुत ही बेहतरीन तरह से जनपदों के हाथों में नहीं छोड़ना चाहिए। मताधिकार केवल उन लोगों को ही देना चाहिए जो बौद्धिक क्षमता रखते हो। स्त्री पुरुष में हालाँकि उन्होंने कोई भेद नहीं किया है, लोकतंत्र की समान धारणा थी। हालाँकि लोकतंत्र से दूर जा रहे हैं, लग रहा है ऐसा कि लोकतंत्र की समान धारणा प्रत्येक मनुष्य को विवेकशील माना जाना चाहिए। मैं मिल ने संपन्न और उच्च शिक्षा प्राप्त लोगों को ही विशेष योग्यता मानकर कहीं ना कहीं इस वक्तव्य को कहीं ना कहीं एक तरह से प्रश्न चिन्ह लगा दिया है कि लोकतंत्र वास्तव में मूर्खों का शासन है क्या, या फिर अल्प बुद्धि वाले लोगों का शासन है क्या। परंतु फिर भी मिल ने लोकतंत्र विरोधी माना जाए ये बिल्कुल गलत है। लोकतंत्र के समाज के लिए उपयुक्त नहीं है जहाँ पर सब एक जैसे सोचते हों, जहाँ सर्वोत्तम शासन प्रणाली सिद्ध होती है वहाँ पर बहुत अच्छा है। मिल ने लिखा है कि सर्वोत्तम शासन प्रणाली वह होगी जिसमें सर्वोत्तम सर्वोच्च नियंत्रण की शक्ति संपूर्ण समाधान के एक हाथ में नहीं होनी चाहिए। तो इस प्रकार हम लोगों ने जॉन स्टुअर्ट मिल को समझा, उनकी स्वतंत्रता के बारे में उनके विचार, लोकतंत्र के बारे में उनके विचार, किस प्रकार का लोकतंत्र चाहते हैं, स्वतंत्रता पर उन्होंने इतना बल क्यों दिया, स्वतंत्रता पर इतना बल क्या है, आखिर स्वतंत्रता कितना महत्वपूर्ण है, उपयोगितावादी में विचार जो था उसमें क्या संशोधन किया गया, बेंथम के उपयोगितावाद बेंथम के उपयोगितावाद और स्टुअर्ट मिल के उपयोगितावाद एक दूसरे से कैसे अलग है, कैसे सुख की परिभाषा अलग अलग होती है। ठीक है, तो ओवरऑल ज़्यादा फोकस आप लिबर्टी पर रखिए। जी हाँ, ज़्यादा फोकस उनका है लिबर्टी पर। इसी को वीडियो को आगे बढ़ाया जाएगा अगले वीडियो में। बने रहिए इस चैनल में और इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.